आप सबको मेरा नमस्कार दिल्ली पुलिस में एक ASI थे उनका नाम था शंबो दयाल थी चार जनवरी को उनको एक केस पे भेजा गया हूँ अब हुआ यह कि एक महिला थाने में आई और उसने कम्प्लेन की की उनके हस्बेंट का किसी ने मुबाइल छेण लिया है वहां के थाना ध्यक्ष ने शंबो दयाल जी को जो एससाई थे वहीं पे उनको कहा उनके साथ महिला के साथ जाने के लिए वो महिला के साथ गए अपने इलाके में पहुंचके महिला ने बताया कि वो सामने जो शक्स है उसने मुबाइल फोन चीना है उन्होंने उसको गिरफतार कर लिया, शम्बो दयाल जी ने उस शक्स को गिरफतार कर लिया और उसे थाने ले जाने लगे, जब वो थाने ले जाने रहे थे तो उस शक्स ने अपनी जेब में से चाकू निकाला और कई बार शम्बू दयाल जी के उपर चाकू से वार किया शम्बू दयाल जी को जब अस्पताल ले जाया गया तो वहाँ पे उनकी मौत हो गई आज ऐसे बहुत कम आफिसर देखने को मिलते हैं जो कि हमारी और जनता की सुरक्षा के लिए देश की सुरक्षा के लिए, समाज की उश्यों सुरक्षा के लिए लोगों की सुरक्षा के लिए अपनी जान तक दाओं पे लगा देते हैं शम्बू दियाल जी जैसे शक्स के उपर हमें गर्व है पूरे देश को गर्व है, पूरी दिल्ली को गर्व है उनके जान के कोई कीमत नहीं लगाई जा सकती ऐसे वीर पुरूश देश के लिए भी एसेट हैं और उनके परिवार के तो वो बहुत प्यारे थे ही लेकिन ऐसे मौके पे उनको सम्मान देने के लिए दिल्ले सरकार उनके परिवार को एक करोड रुपए की सम्मान राशी देगी मैं भगवान से प्राथना करता हूँ कि शम्भुद्याल जी को की आत्मा को शांती दे और उनके पूरे परिवार को और उनके चाहने वालों को ये दुख सहन करने की शक्ति दे ओम शंदिए.